Hello everyone, Shivshakti channel में आप सभी का स्वागत है। ये dream channel message है dm df दोनों के लिए। एक्चुअली में ये ड्रीम मुझे फुल मून को ही आया था, बट मैंने इग्नोर कर दिया इसको। मैंने कहा होगा ऐसे ही, इतना इम्पॉर्टेंट ड्रीम नहीं है, बट वही ड्रीम, उससे रिलेटेड ड्रीम आज भी आया मुझे। तो मुझे ये कंफर्मेशन है कि ये df की एनर्जी और dm की एनर्जी है जो इस टाइम में चल रही है फुल मून के बाद। और क्या है वो एनर्जी? देखिए, जो मैंने ड्रीम देखा है वो मैं आपको बता देती हूँ। जो dm है, मतलब कि एक मैस्कुलाइन पर्सन, मतलब मेल है, उसके मुँह से, उसके मुँह से एक ब्लेड निकल रहा है और बिल्कुल भी टूटा फूटा नहीं है, बहुत ईजिली निकल रहा है और बहुत बड़ा डबल, आप जितना छोटा ब्लेड होता है उसका कहीं चार गुना, ठीक है, और वो अपने आप निकल के बाहर आ रहा है। मैं ये ड्रीम देख रही हूँ, बट कहीं भी कट नहीं लगा है, कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है उस मेल को। तो ये तो एक साइन है कि इस टाइम में कलेक्टिव में बहुत से dm की भी निगेटिविटी रिलीज़ हो रही है, ठीक है। उनके जो भी निगेटिव पैटर्न्स हैं, निगेटिव बिलीव हैं, या उनकी सोल में जो वुंड्स हैं, ठीक है, फैमिली में वुंड्स हैं, वो सब उनका इस टाइम पीरियड में रिलीज़ हो रहा है। और ये कलेक्टिव में जो dm है, एकदम से अपना एक थ्री डी से फोर डी, फोर डी से फाइव डी में आने की एनर्जी में है। एक एसेंशन समझ लीजिए, पर्जिंग समझ लीजिए, ठीक है। उसको पार करने के लिए dm एक बहुत ही गंदी वाली एनर्जी से गुजर रहे हैं। और ये मैं बता दूं, जो लोअर चक्रास हैं, root chakra, sacral chakra, solar plexus chakra, तो ये कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा इम्बैलेंस हैं, बहुत ही डीप क्लिनजिंग चल रही है, ठीक है। रूट चक्रा जिन लोगों का ब्लॉक है उनको कॉन्स्टिपेशन, मतलब कहीं ना कहीं ब्लड भी आ रहा है मोशंस के साथ, तो ये एक क्लियर साइन है कि आपके dm का रूट चक्रा क्लींस हो रहा है, या बहुत ही ज़्यादा सोलर प्लेक्सस चक्रा पे सॉइलिंग है, या डाइजेशन में प्रॉब्लम हो रही है, एसिडिटी बहुत ज़्यादा है, वोमिटिंग हो रही है। तो ये सब चीज़ें इस टाइम पीरियड में एक साइन है कि बहुत ज़्यादा निगेटिविटी रिलीज़ हो रही है। और आज जो ड्रीम देखा है मैंने वो ये था कि एक df है, ठीक है, वो जा रही है कहीं, तो उसके कान से आ, मैंने देखा सुड़ी निकल रही है कान से, ठीक है। तो ये भी निगेटिविटी है। इस टाइम आपकी निगेटिविटी कैसे रिलीज़ हो सकती है? आपको वोमिटिंग हो सकती है, लूज़ मोशन हो सकते हैं, ठीक है, आपको हेल्थ इशू हो सकता है, जो कि एक साइन है कि आपकी पर्जिंग चल रही है। डीएफ के लिए भी यही साइन है। तो बोथ साइड एनर्जी एक सी ही है। और ये ड्रीम देखने के बाद मुझे बहुत ही ज़्यादा एक drain energy, negative energy pick हुई है कलेक्टिव में, ठीक है। तो जिससे ये रेजोनेट हो रही है उसके लिए ही, और ये जो बहुत आगे हैं जर्नी वो तो अपने आप को बैलेंस कर लेंगे, और जो पीछे हैं इस जर्नी में तो उनको ज़्यादा तकलीफ़ हो सकती है। तो आपको घबराना नहीं है, ये हेल्थ इशू है एक तरीके से, हेल्थ इशू के थ्रू ही ये निगेटिविटी रिलीज़ होगी आपकी फिजिकल बॉडी में, आपको तकलीफ़ हो सकती है। मेंटली आप डिस्टर्ब नहीं हो इस टाइम, इमोशनली डिस्टर्ब नहीं हो, ठीक है। ये इमोशनल ब्लॉकेज नहीं है, मेंटल ब्लॉकेज नहीं है, ये आपकी फिजिकल बॉडी के ब्लॉकेज रिलीज़ हो रहे हैं। फिजिकल बॉडी के जब ब्लॉकेज रिलीज़ होते हैं तो आपको कोई ना कोई हेल्थ इशू इस टाइम में हो सकता है। स्पेशली जो इशू होंगे आपके वो लूज़ मोशन हो सकते हैं, वॉमिटिंग हो सकती है, ठीक है, आपको यूरिन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो सकती है। अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो वो आपका सब ब्लॉकेज रिलीज़ हो रहा है, ओके। तो ये थी फर्स्ट एनर्जी जो ड्रीम के थ्रू मुझे चैनलाइज हुई है। नेक्स्ट जो डीएफ की एनर्जी अब मैं बताऊंगी, सेकंड एनर्जी, ये उन डीएफ के लिए है जो इस टाइम में बहुत ही ज़्यादा हाई वाइब्रेशन में है और बहुत ही ज़्यादा अपनी जर्नी में रिगेनिंग कर रही है। मतलब कि आपने अभी तक जो कुछ भी लॉस किया है वो दोबारा से आपको मिलना स्टार्ट हो चुका है या मिल रहा है, चाहे वो मनी हो आपका, चाहे वो हेल्थ हो। पहले हेल्थ में कोई प्रॉब्लम चल रही थी, हेल्थ इशू था, तो वो आपका आप कहीं ना कहीं इम्प्रूवमेंट हो रहा है, आपका रिगेनिंग हो रही है। आपकी कोई विशफुल विशफुल थिंकिंग है, मतलब ये विश पूरी हो जाए तो ये टाइम है कि आपकी कोई विश पूरी होने वाली है। आपके पास बहुत सारी चॉइसेस भी आएंगी आएंगी इस टाइम में, आपके करियर को लेकर, रिलेशनशिप को लेकर, आपकी फैमिली में कुछ भी आपने सोचा है तो वहाँ पे बहुत सारी चॉइसेस आएंगी और बहुत अच्छी होंगी, ठीक है। ये चीज़ें आपकी कहीं ना कहीं मैनिफेस्ट होंगी, अपॉर्चुनिटीज़ आपकी आ रही हैं। और डे ड्रीमिंग, अगर आप कोई ड्रीमिंग देख रहे हो तो वो आपका फुलफिल होने वाला है, ठीक है। ये डीएफ इस टाइम मुझे नेचुरल लीडर के रूप में वर्क करती हुई नज़र आ रही हैं, बहुत ही ज़्यादा विजनरी हैं, मतलब कि आप अपना आने वाला टाइम क्लियर देख पा रहे हो, अपने चैलेंजेस से डीएफ ओवरकमिंग कर रही हैं, मतलब ओवरकम कर रही हैं जो भी चैलेंजेस थे आपकी लाइफ में, जहां एक टावर मोमेंट आ गया था, ठीक है, आपकी लाइफ में, वो आपने क्रॉस करके उन चैलेंजेस को पास करके अब आप एक लीडरशिप की एनर्जी में आ चुकी हैं। हर एक चीज़ को बहुत ही अच्छे से कर रही हैं। करियर फोकस्ड है डीएफ, मैच्योर हो चुकी है पहले से। पहले बहुत ही ज़्यादा आपके अंदर इमेच्योरिटी थी, कंट्रोलिंग इशू था। कंट्रोलिंग कैसा था? गलत चीज़ों पे एक्शन लेना या गलत टाइम पे एक्शन लेना, उन चीज़ों में मैच्योरिटी आ रही है डीएफ की लाइफ में, ठीक है। तो बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी है ये सेकंड वाली डीएफ के लिए। और प्रोग्रेस जैसा कि मैंने बताया है, एक्शन जैसा बताया है, विल पावर भी आ रही है। बहुत सी डीएफ पहले टाइम में बहुत ज़्यादा करेज नहीं था आपके अंदर, स्ट्रेंथ नहीं थी, बहुत ज़्यादा वीकनेस थी। अब उन सब चीज़ों से आप उभर के बाहर आ रहे हो। अब डीएफ बहुत ही ज़्यादा करेज है, बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, स्ट्रेंथ है, हर काम को बहुत ही अच्छे से कर रही है अपनी लाइफ में, ठीक है। कंट्रोल, कंट्रोल मतलब ये नहीं है कि आप लोगों को कंट्रोल कर रहे हो, अब आपको अपने गुस्से पे कंट्रोल करना आ गया। ऐसा नहीं है गुस्सा आएगा ही नहीं, आपने healing की है, उस तरीके का गुस्सा नहीं है जैसे आपको पहले आता था। आप छोटी-छोटी बातों पे एक्शन लेना स्टार्ट कर देते थे, छोटी-छोटी बातों पे इरिटेट हो जाते थे, छोटी-छोटी बातों पे रिएक्ट करना स्टार्ट कर देते थे, ठीक है। अब वहाँ पे आप एक बैलेंस्ड की एनर्जी में आ गए। आप अब उन चीज़ों पे फोकस्ड नहीं करते हो जो आपको ट्रिगर करे या आपकी एनर्जी को ड्रेन करे, ठीक है। आप बिल्कुल इग्नोर कर देते हो। तो ये पॉजिटिव साइन ही है डीएफ के लिए। करेज की एनर्जी बार-बार आ रही है, कॉन्फिडेंट, बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट हर काम को लेकर। डीएफ अपनी लाइफ में अब जो बढ़ रही है, लैक ऑफ कॉन्फिडेंट की एनर्जी बिल्कुल भी नहीं है, कॉन्फिडेंट के साथ बढ़ रही है। आप किसी भी एरिया में कुछ भी वर्क कर रही हैं तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस आ ही रही है, ठीक है। तो ये सेकंड एनर्जी जो मैंने बताई है डीएफ के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव है। बहुत से dm, अब dm की बता देती हूँ पॉजिटिव एनर्जी, बहुत से dm डीएफ की ओर बढ़ रहे हैं, ठीक है। बहुत से dm जगलिंग कर रहे थे या दो लोगों में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड थे या कंफ्यूज्ड हैं, या इधर डीएफ को भी चलाना चाहते हैं और अपनी लाइफ में जो उनकी लाइफ में कोई भी है, वाइफ है, गर्लफ्रेंड, उसको भी चलाना चाहते थे। तो अब ये टाइम है कि उस जगलिंग से बाहर आएंगे, ठीक है। एक को ही चूज़ करना होगा, नहीं करेंगे तो डीएफ ही ट्रिगर करेगी, ठीक है। ऐसी अब डीएफ नहीं रह गई कि आप मेरे साथ भी रहो और सामने वाले के साथ भी रहो। अगर आपको रहना है तो उधर रहिए या आना है मेरे पास तो बिल्कुल मेरे ही बन के रहिए, ठीक है। तो ये एनर्जी है dm की। बैलेंसिंग डिसीजन लेना होगा, जहां बैलेंस्ड रहे, इम्बैलेंस्ड नहीं रहना है। तो ये इन सब चीज़ों में कहीं ना कहीं डीएफ हेल्प करेगी अपने dm की और कर भी रही हैं अपने इनर वर्क से।
ठीक है? और बहुत स्ट्रॉन्ग बाउंड्रीज जो डीएफ ने अपनी लाइफ में सेट कर रखी हैं, उसकी वजह से dm को चेंज होना ही पड़ रहा है। कोई ना कोई साइकिल कंप्लीट हो रही है dm की लाइफ में, स्ट्रेंथ आ रही है। जिस थर्ड पार्टी को लेकर सफ़र कर रहे थे बहुत ही ज़्यादा, उन सब चीज़ों से dm उभर रहे हैं, ठीक है, healing कर रहे हैं खुद की। Abundance, manifestation, opportunity, new career और फाइनेंशियल अपॉर्चुनिटी dm की लाइफ में भी ये सब चीज़ें हो रही हैं आपकी। जो डीएफ काफ़ी हाई एनर्जी में है, बैलेंस्ड हैं, उनके dm के साथ ये सब कुछ हो रहा है, ठीक है। वो भी अब निगेटिविटी से रिलीज़ हो रहे हैं, रिलीज़ कर रहे हैं या कार्मिक रिलेशनशिप से बाहर आए आ रहे हैं। देखिए, जब आप अबंडेंस को अट्रैक्ट करते हो, ठीक है, पॉजिटिविटी प्रोग्रेस होती है, ये तभी होती है जब आपकी लाइफ में कार्मिक एनर्जी नहीं रहती है। जो अटैचमेंट था बहुत ही ज़्यादा डीएफ के अंदर या dm के अंदर, अंदर वो अटैचमेंट अब पूरी तरीके से ख़त्म हो चुका है। स्पेशली डीएफ के अंदर किसी तरीके का अटैचमेंट नहीं रह गया, चाहे वो फैमिली में हो, करियर में हो, dm के साथ हो, ठीक है। हर एक चीज़ को बैलेंस के साथ लेके बढ़ रही है, ठीक है। और dm को जो अटैचमेंट था थर्ड पार्टी को लेकर या कार्मिक एनर्जी को लेकर, मनी को लेकर, तो वहाँ पे भी चीज़ें अब बैलेंस्ड हो रही हैं, रिलीज़ हो रही हैं। तो बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी dm की तरफ भी है। मैनिफेस्टेशन की एनर्जी बहुत ज़्यादा आ रही है। dm जो मैनिफेस्ट कर रहे हैं वो चीज़ें मैनिफेस्ट हो रही हैं, ठीक है। कहीं ना कहीं डीएफ को भी मैनिफेस्ट कर रहे हैं, तो कॉल, मैसेज कुछ भी आपकी तरफ आ सकता है आपके पर्सन की तरफ से। तो ये जो सेकंड एनर्जी मैंने dm df की बताई है, ये बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। और जो फर्स्ट एनर्जी है जो ड्रीम के थ्रू मुझे चैनलाइज हुई है, ये कुछ डीएफ का है जो कि इस टाइम में निगेटिविटी से डील कर रही हैं, या जो निगेटिविटी है आपके चक्रास में, आपकी सोल में, आपकी फिजिकल बॉडी में, वो सब रिलीज़ हो रहा है। तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।